दोस्तों, क्या आप लोग भी email भेजना चाहते हैं? दोस्तों, क्या आप लोग भी चाहते हैं कि हम भी वीडियोस, फ़ोटोज़ या फिर कोई और डॉक्यूमेंट जैसे कि पीडीएफ फाइल, एक्सेल फाइल आप email के थ्रू किसी को भेजें, लेकिन ऐसे में आपको नहीं पता है कि email कैसे भेजा जाता है किसी को। तो दोस्तों यहाँ पर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको पूरा गाइड करने वाला हूँ, स्टेप टू स्टेप बताने वाला हूँ कि आपको यहाँ पर मोबाइल फ़ोन से, अपने मोबाइल फ़ोन से, अपने एंड्रॉयड फ़ोन से email कैसे भेजते हैं किसी किसी को। दोस्तों अगर आप लोग भी इस चीज़ को सीखना चाहते हैं कि किसी को email email कैसे भेजते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से, तो दोस्तों आपको सिंपल सा काम करना है, इस वीडियो को एंड तक देखना है, स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आपको स्टेप टू स्टेप गाइड करने वाला हूँ कैसे जो है email भेजा जाता है किसी को। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि email कैसे भेजा जाता है। सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों मेरा नाम है अनीश कुमार और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल TechGyan. दोस्तों आज की एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आपको email भेजने के लिए आपको यहां पर email आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों अगर आप लोगों को email आईडी बनानी नहीं आती, email आईडी क्रिएट करनी नहीं आती, तो मैंने email आईडी कैसे बनाते हैं उसका लिंक, जो वीडियो का लिंक है उसको मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आपको उस वीडियो को वीडियो का लिंक आई बटन में भी देखने को मिल जाएगा। आप वहां से उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं और सीख सकते हैं कि email आईडी कैसे क्रिएट कर करते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं अब आगे का प्रोसेस क्या रहेगा, आगे आपको यहां पर email कैसे भेजना है। आपको यहाँ पर क्या करना है, जो जीमेल है उसको ओपन कर लेना है। जीमेल या फिर जिस पर भी आप आईडी क्रिएट कर रहे हैं, मैं जीमेल से आपको बताता हूँ कि email कैसे भेजते हैं। आपको यहाँ पर जीमेल जो है ये वाला ऐप है, इसको ओपन कर लेना अपने एंड्रॉयड डिवाइस में। उसके बाद मैं बताता हूँ क्या करना है आपको। यहाँ पर मैंने जीमेल ऐप को ओपन कर लिया है। दोस्तों जीमेल ऐप ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर होम पेज पे ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर थ्री लाइंस दिख जाएंगे, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हमें सारे इनबॉक्सेस मिल जाएंगे, प्राइमरी मैसेजेस मिल जाएंगे और काफ़ी कुछ यहाँ पर ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें क्लिक करना है, यहाँ पर जो सर्कल दिख रहा है ना, हमें यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी हमारे जो फ़ोन में जीमेल आईडी लॉगिन होगी वो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आप जिस भी जीमेल आईडी से email भेजना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है अपने मुताबिक। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर अब email भेजना कैसे भेजते हैं उसको बताता हूँ। यहाँ पर आपको एक नीचे मिल जाएगा कंपोज का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों आपको यहाँ पर वीडियो को स्किप नहीं करना है, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा कि email कैसे भेजा जा रहा है। तो यहाँ पर कंपोज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा अपने एंड्रॉयड डिवाइस में। अब यहाँ पर टू का मतलब क्या है दोस्तों, टू का मतलब है कि आपको किसको email भेजना है। जैसे किसी को भेजना है, मैं बताता हूँ। यहाँ पर आपको जैसे मैं मेरा दूसरी email आईडी पे भेजता हूँ मैं, Verma dot Anish five nine zero at the rate Gmail dot com. दोस्तों यहाँ पर उस बंदे का email आईडी यहाँ पर आपको टाइप कर देना है जिसको आपको यहाँ पर email भेजना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको सब्जेक्ट का, मतलब आपने email में क्या भेजा है, कोई डॉक्यूमेंट भेजा है या फिर रिज्यूमे भेजा है आपने। अगर किसी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आप रिज्यूमे लिख सकते हैं। यहाँ पर सब्जेक्ट का, सब्जेक्ट मतलब दोस्तों ये होता है कि आपने यहाँ पर मैसेज में क्या लिखा है उसका मतलब एक लाइन में क्या हेडिंग है वो बताइए, इसका मतलब है सब्जेक्ट का इसमें, ताकि बंदे को सब्जेक्ट पढ़ के ही पता चल जाए कि इस मैसेज में क्या लिखा हुआ है। उसके बाद कंपोज email, यहाँ पर कंपोज email में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो भी मैसेज लिखना, जो भी मैसेज टाइप करना है आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर यहाँ से जो भी मैसेज आपको टाइप करना है यहाँ से बहुत ही ईजिली आप यहाँ से टाइप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपको यहाँ पर फोटो या फिर वीडियो या फिर कोई और फाइल भेजनी है आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर यहाँ पर ए लिखा हुआ अटैच में, यहाँ, यहाँ अटैचमेंट में, यहाँ पर अटैच फाइल, यहाँ पर आप फाइल अटैच कर सकते हैं और इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव से भी जो चीज़ें आप लेना चाहते हैं ले सकते हैं। मैं फाइल अटैच करके आपको बताता हूँ। और मैंने फाइल अटैच फाइल पे किया, उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास नई विंडो खुल गई है। यहाँ पर मैं कोई भी जो है फाइल यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर एक ले लिया, एक फ़ोटो ले लिया। यहाँ पर दोस्तों मैंने फ़ोटो सेलेक्ट कर ली, देख सकते हैं यहाँ पर जो फ़ोटो है यहाँ पर नीचे आ गई है। यहाँ पर सॉरी दोस्तों ये फ़ोटो नहीं है, वीडियो है। मैंने एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग की थी, वो वीडियो है। चलो वीडियो मैंने लिया, अब मैं आपको फ़ोटो भी लेके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैंने क्लिक किया अटैच फाइल पे, यहाँ पर मैं आपको वीडियो गैलरी से आपको वीडियो लेके दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको गैलरी में चले जाना है। गैलरी में चले जाने के बाद आपके यहाँ पर देख सकते हैं आप गैलरी आपको खुल गई है। खुलने के बाद आपको यहाँ पर कोई भी आप फोटो या फोटो या फिर वीडियो आप यहाँ से गैलरी से तो आप कुछ भी उठा सकते हैं। चलिए मैं कोई भी यहाँ पर फ़ोटो लेके आपको बताता हूँ। यहाँ पर मैं आपको कोई भी फ़ोटो आपको लेके बताता हूँ। यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया फ़ोटो को। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो फ़ोटो है ये आ चुकी है। यहाँ पर यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फ़ोटो आ चुकी है। उसके बाद दोस्तों इसी तरीके से आप कुछ भी फाइल जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये पूरा प्रोसेस करने के बाद आपको email सेंड यहाँ से जो है यहाँ पर क्लिक करके जो है email आप सेंड कर सकते हैं। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा कि email सेंड हुई है नहीं हुई है। यहाँ पर देख सकते हैं सेंडिंग सेंट, यहाँ पर देख सकते हैं email सेंड हो गई है यहाँ पर। अब मैं आपको यहाँ पर तीन लाइन पे क्लिक करता हूँ। तीन लाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें सेंड का ऑप्शन मिल जाएगा। मैं यहाँ पर क्लिक करके देखता हूँ ये, ये जो email भेजी मैंने सेंड हुई है कि नहीं हुई, मतलब गई है यहाँ से कि नहीं गई है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर Six thirty P M to Verma dot Anish. यहाँ पर देख सकते हैं एक, एक जो फ़ोटो थी और एक वीडियो थी वो सक्सेसफुली सेंड हो चुकी है। दोस्तों इस वीडियो में बस आपको इतना ही बताना था कि आपको यहाँ पर email कैसे भेजना है अपने एंड्रॉयड फ़ोन से। दोस्तों हम इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और दोस्तों उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पहली बार आए नीचे एक लाल कलर का बटन दिया होगा, बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पे कर लीजिए। दोस्तों इससे क्या होगा, जब भी मैं कोई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करूँगा आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचेगी। दोस्तों मिलते हैं फिर ऐसी एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।